गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 21 वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट 21 वीडियो में एक्सरसाइज 11.5 पे है और क्वेश्चन नंबर है 8। हमें d y by d x याद करना है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। दिया है x बराबर में e to the power t plus में साइन t और y बराबर में दिया है log t। तो यहाँ t आपका प्राचल है, उसी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे दोनों को, differentiating with respect to t। यहाँ हो जाएगा आपका dx बटा में dt बराबर e to the power t का differentiation यही हो जाएगा और साइन का यहाँ differentiation cos हो जाएगा, cos t। यह समीकरण एक। और इसको करो dy by D T बराबर log t का वन बाई टी, यह समीकरण दो। लिखेंगे समीकरण दो में, समीकरण दो में समीकरण एक से एक से भाग देने पर, भाग देने पर, चलिए भाग देते हैं तो हो जाएगा dy बटा में dt बटा में dx बटा में dt बराबर क्या हो जाएगा वन बाई टी और इसके बटा में e का power t plus cos t। चलिए यहाँ dt से dt काट दो, यानी कि यहाँ से आपका dy बटा में dx बराबर आ जाएगा वन बाई टी, ये इसके साथ इंटू कर जाएगा e to the power t plus cos t, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलो इसका सेकंड नंबर देखो, टू नंबर में इसे दिया है x बराबर में a bracket में cos t plus log tan t by two और y बराबर में दिया है a sin t। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t, t यहाँ पर अचल है, इसी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो dx बटा dt, ये तो कांस्टेंट है, cos का यहाँ माइनस साइन हो जाएगा, minus sine t plus log tan t by two का होगा one by tan t by two into tan का हो जाएगा sec square, sec square t by two into t by two का हो जाएगा वन बाई टू। ठीक है, चलिए अब इसके आगे हम लोग यहाँ पर सॉल्व करते हैं। dx बटा में dt बराबर a bracket में माइनस का साइन t plus यहाँ वन बटा, इसको मैं साइन t बटा में cos t लिख सकता हूँ, sine t by two, sorry by में टू तो रहेगा ना, साइन t बाई टू और बटा में cos t बाई टू। अच्छा, इस सेक स्क्वायर को one by cos square t by two और इंटू में आपका वन बाई टू। चलिए यहाँ देखो एक साइन एक कॉस से एक कॉस कट जाएगा। अच्छा, dx बटा में dt बराबर a bracket में माइनस का sine t plus one by यहाँ बचेगा two sine t by two और cos t by two. चलिए यहाँ पे देखो dx बटा में dt बराबर a माइनस का साइन t और प्लस वन बाई, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला हो गया साइन t का, साइन t। चलो यहाँ पे मैं एलसीएम ले लेता हूँ, तो dx बटा में dt बराबर a ब्रैकेट के अंदर एलसीएम होगा, साइन t आएगा माइनस का साइन स्क्वायर t और प्लस का वन, dx बटा में dt बराबर a, या देखो one minus sine square t cos square हो जाएगा ना, कॉस स्क्वायर t बटा में आपका साइन t, इसे हम लोग समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। चलिए अब y बराबर क्या है, y बराबर a sin t है, चलिए a sin t, अब y बराबर लिखो, y बराबर दिया है a sin t, ठीक है। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t, यहाँ से हो जाएगा dy by D T बराबर a cos t, यह समीकरण दो हो गया। समीकरण दो में समीकरण एक से भाग कर देंगे, समीकरण दो में समीकरण दो में समीकरण एक से भाग देने पर, भाग देने पर, चलिए भाग देते हैं, तो dy बटा dt बटा में dx बटा dt बराबर हो जाएगा a cos t बटा में a cos square t बटा में साइन t। a से a कटा, a cos से a cos cut जाएगा, ऊपर वन है, dt से dt कटा, तो यहाँ से dy बटा dx बराबर हो जाएगा, यह साइन ऊपर चल जाएगा और नीचे आपका एक कॉस है, तो साइन बटा कॉस tan t, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, नाइन में भी dy by D x निकालना है। चलिए x बराबर दिया है टू टी बटा वन प्लस टी स्क्वायर, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t, चलिए क्या हो जाएगा, dx बटा dt बराबर, देखो u by we पे डिफ्रेंशिएट करेंगे ना, यहाँ हो जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर का स्क्वायर, टू टी का differentiation टू इंटू में one plus t square minus two t को वैसे ही रखेंगे और इसका differentiation तो वन का जीरो और टी स्क्वायर का टू टी। चलिए देखते हैं, dx बटा में dt बराबर आ गया two plus two t square minus का यहाँ फोर टी स्क्वायर बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, यानी कि यहाँ से हमारा dx बटा dt बराबर हो जाएगा two minus two t square बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का स्क्वायर, यही ना होगा आपका। चाहो तो ऊपर से टू कॉमन कर सकते हो, तो यहाँ से dx बटा में dt फाइनली आ जाएगा टू ब्रैकेट में वन माइनस टी स्क्वायर बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का स्क्वायर, समीकरण एक। अब हम देखो y बराबर में क्या दिया है, तो y बराबर में आपका है वन माइनस टी स्क्वायर बटा one plus t square, one minus t square और बटा में वन प्लस टी स्क्वायर। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t, तो यहाँ से हो जाएगा d y by d t बराबर क्या हो जाएगा, you by we पे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, इसका differentiation माइनस का टू टी इंटू में one plus t square minus one minus t square वैसे ही रखे, इसका differentiation तो इसका differentiation टू टी हो जाएगा। चलिए अगले स्टेप में यहाँ इंटू करो, माइनस का टू टी माइनस का टू टी क्यूब और माइनस का two t minus minus plus two t cube और बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का स्क्वायर। तो यहाँ से यह और यह कट जाएगा, यानी कि यहाँ से हमारा डी वाई बटा में डी टी बराबर आ गया माइनस का फोर टी बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। समीकरण दो, समीकरण दो में, समीकरण दो में समीकरण एक से भाग देने पर, समीकरण एक से भाग देने पर, चलिए इसमें इसे भाग करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो हो जाएगा आपका डी वाई बटा डी टी बटा में डी एक्स बटा डी टी बराबर माइनस का फोर टी बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का स्क्वायर और बटा में डी डी एक्स बटा डी टी का वैल्यू क्या है, two into one minus t square बटा वन प्लस टी स्क्वायर का whole square, two into one minus t square बटा वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो यह यह पूरा कट जाएगा, दो से इसको काट देंगे दो बार में और यहाँ ये कट जाएगा डी टी डी टी। तो यहाँ से आपका d y by d x जो होगा वहाँ आ गया माइनस का टू टी बटा में वन माइनस टी स्क्वायर। समझ गए। चलते अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेन देखो, सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे एक्स और वाई का वैल्यू दिया है, प्राचल रूप में ही है, हमें ये प्रूव करना है। सिंपल है, यहाँ भी एक्स बराबर लेते हैं वन माइनस टी स्क्वायर बटा में वन प्लस टी स्क्वायर, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t क्या हो जाएगा, डी एक्स बटा में डी टी बराबर क्या हो जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, इसका differentiation माइनस का टू टी इंटू में one plus t square minus one minus t square को वैसे ही रख के और इसका differentiation आपका टू टी। चलिए सॉल्व करते हैं, माइनस का टू टी और माइनस का टू टी क्यूब हो जाएगा। अच्छा माइनस का टू टी और प्लस का टू टी क्यूब बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, यहाँ से यह कट जाएगा, यानी कि डी एक्स बटा में डी टी बराबर आ गया माइनस का फोर टी बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। समीकरण एक मान लेते हैं इसको। चलिए अब हम लोग समीकरण दो लेते हैं, जो y बराबर दिया है उसको लेते हैं।
Y बराबर में क्या दिया है, तो y बराबर हमारे पास है टू टी बटा one plus t square, two t बटा वन प्लस टी स्क्वायर। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t. तो यहाँ से डी वाई बटा में डी टी बराबर क्या हो जाएगा, तो पहले करेंगे वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, टू टी का differentiation टू इंटू में वन प्लस टी स्क्वायर और माइनस टू टी को वैसे ही रखे और इसका differentiation तो टू टी ही होगा। चलिए क्या हो जाएगा, two plus two t square minus का फोर टी स्क्वायर बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर, यही ना आएगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, तो डी वाई बटा डी टी बराबर में two minus two t square बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। चलिए अब देखो यहाँ पे देखो डी वाई बटा डी टी बराबर लिख सकते हो टू कॉमन करके वन माइनस टी स्क्वायर बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। यह समीकरण दो, समीकरण दो में समीकरण एक से भाग करते हैं, समीकरण दो में समीकरण एक से भाग देने पर, समीकरण एक से भाग देने पर पिछले क्वेश्चन के तरह ही है, सेम वही क्वेश्चन ही है, बस थोड़ा सा इसमें चेंज है। देखो क्या है, क्या हो जाएगा यहाँ पे d y by d t बटा में डी एक्स बटा डी टी, इसका वैल्यू टू ब्रैकेट में वन माइनस टी स्क्वायर बटा में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर और बटा में d x by d t का वैल्यू तो आपका है माइनस फोर टी बटा वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस का फोर टी बटा वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। यह यह कट जाएगा, इसको इसको काट देंगे दो बार में, ठीक है, यहाँ डी टी से डी टी कट जाएगा, तो डी वाई बटा डी एक्स बराबर आ गया वन माइनस टी स्क्वायर बटा में माइनस का टू टी, तो माइनस यहाँ लगा देता हूँ, टू टी लिख देता हूँ। अब चूंकि देखो आपके पास, अगर मैं यहाँ क्वेश्चन में बात करूँ, अगर मैं यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे आपसे एक्स बाई वाई पूछूं तो आप देखो एक्स बाई वाई का वैल्यू बताओगे, इसमें से भाग करोगे तो आ जाएगा वन माइनस टी स्क्वायर बटा में two t, x by y का वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखो यहाँ पे जो लाए हैं, मैं यहाँ एक्स बटा वाई नहीं लिख सकता हूँ, डी वाई बटा डी एक्स बराबर में एक्स बटा वाई माइनस है रहेगा क्योंकि उसमें माइनस नहीं था, इधर आके प्लस का, तो डी वाई बटा डी एक्स प्लस एक्स बटा वाई बराबर में जीरो, यही प्रूव करना था हमें, हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो, ग्यारह में वाई दिया है, एक्स दिया है और हमें d y by d x plus a by b बराबर जीरो प्रूव करना है। चलिए ये भी देखते हैं, वाई बराबर ए कॉस स्क्वायर थीटा, प्राचल यहाँ थीटा है तो differentiation करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू थीटा, यहाँ से डी वाई बटा डी थीटा बराबर क्या हो जाएगा, पावर नीचे उतरेगा तो टू ए कॉस थीटा और कॉस का माइनस साइन, यानी कि यहाँ से हमारा डी वाई बटा डी थीटा का वैल्यू आ गया, क्या हो जाएगा तो माइनस का माइनस का ए साइन टू थीटा, ठीक है, इसको समीकरण एक मान लो। देख लो two sine theta cos theta sine two theta का फॉर्मूला। अच्छा अब लेते हैं जो x बराबर दिया है, x बराबर दिया है b साइन स्क्वायर थीटा, लिखते हैं differentiating with respect to theta, तो यहाँ पे dx बटा डी थीटा बराबर हो जाएगा, ये पावर नीचे उतरेगा two b sine square theta, sine square power नीचे उतरेगा, पावर में से एक घट गया साइन थीटा और into cos theta, sine square theta का two sine theta cos theta हो जाएगा, यानी कि यहाँ से भी dx बटा डी थीटा आ गया b साइन टू थीटा, समीकरण दो, इसमें से भाग कर देते हैं। अब की बार समीकरण एक में दो से भाग करेंगे क्योंकि हमें d y by d x प्राप्त करना है, तो पहला ही y दिया है y के फॉर्म में है, तो समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देने पर, समीकरण दो से भाग देने पर, चलिए देखते हैं भाग देने पर प्रूफ हो गया, सिंपल तो है यार। यहाँ से हो जाएगा डी वाई बटा डी थीटा बटा में डी एक्स बटा डी थीटा बराबर माइनस का ए साइन टू थीटा बटा में बी साइन टू थीटा, यह कट जाएगा, यहाँ डी थीटा डी थीटा भी काट दो और इसको ला दो इधर, तो d y by d x और प्लस में ए बाई बी बराबर जीरो, यही ना प्रूफ करना था। चलते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह देखो, t बराबर पाई बाई थ्री पर d y by d x निकालना है, यहाँ x और y दिया हुआ है, तो x बराबर दिया है a cos t plus में t sin t, पहले इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t क्या हो जाएगा dx बटा में dt a bracket में क्या होगा cos का माइनस साइन, अच्छा इसको u into we पे, तो t का differentiation वन साइन t और प्लस t को वैसे ही रख के साइन का cos t, यहाँ इससे यह काट देंगे तो dx बटा में dt बराबर आ जाएगा आपका क्या आ जाएगा जी ए टी कॉस टी, समीकरण एक। अच्छा चलिए अब y बराबर जो दिया उसको लो, y बराबर में a sine t minus t cos t, चलिए अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t, चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे dy बटा में dt बराबर में हो जाएगा a, अच्छा यहाँ देखो साइन का आपका कॉस हो जाएगा और माइनस है, अच्छा इसको u into we पे, तो t का differentiation वन कॉस t आपका वैसे ही रहेगा, फिर देखो प्लस देते हैं लेकिन यहाँ माइनस है तो माइनस आ जाएगा, और t और कॉस का differentiation माइनस का साइन, ठीक है। चलिए यह यह कट जाएगा, dy बटा dt बराबर ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ए टी साइन टी, समीकरण दो, समीकरण दो में समीकरण एक से भाग कर देते हैं, समीकरण दो में समीकरण एक से भाग देने पर, एक से भाग देने पर समीकरण दो यानी कि डी वाई बटा डी टी और समीकरण एक यानी डी एक्स बटा डी टी, इसका वैल्यू है ए टी साइन टी और उसका वैल्यू है आपके पास A t cos t, A t cos t, ठीक है। यहाँ डी टी से डी टी कट गया, डी वाई बटा डी एक्स बराबर ए टी से ए टी कट जाएगा, टेन टी आ जाएगा। हमें कितना पे, तो एट टी बराबर पाई बाई थ्री पे निकालना है। देख लो क्वेश्चन में पाई बाई थ्री पे है। चलिए तो क्या हो जाएगा, d y by d x याद करना है टी बराबर पाई बाई थ्री पर, तो आ जाएगा टेन पाई बाई थ्री, तो टेन पाई बाई थ्री यानी सिक्सटी रूट थ्री होता है इसका वैल्यू। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखो तेरह नंबर, हमें साइन स्क्वायर एक्स का differentiation करना है e to the power cos x के सापेक्ष में। कह रहा है sine square sine square x का e to the power cos x के सापेक्ष अवकलन निकालिए। तो जब इस तरह का क्वेश्चन होगा ना तो आप सिंपली एक को यू मान लो, एक को यू मान लो साइन स्क्वायर एक्स को, और एक को भी मान लो। सिंपल है, बहुत सिंपल है। चलिए दोनों को अलग अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे किसके रेस्पेक्ट में, तो इनमें जो अब देखो ये आपको दिख, कैसे दिखने लगे, तो यहाँ u और भी दो चर है जिसमें यहाँ x अलग चर है, तो यहाँ क्या होगा, प्राचर आपका x होगा। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे किसके रेस्पेक्ट में, x के रेस्पेक्ट में, तो du बटा डी एक्स बराबर हो जाएगा टू साइन एक्स और साइन का हो जाएगा कॉस एक्स, ठीक है। चलिए इसको मैं समीकरण एक मान लेता हूँ और इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ होगा dv बटा डी एक्स बराबर e to the power cos x और कॉस का माइनस साइन एक्स। चलिए यह समीकरण दो, इसमें इससे भाग कर देते हैं, इसमें इससे भाग करेंगे क्योंकि इसका अवकलज निकालना है इसके रेस्पेक्ट में, पहले वाले का अवकलज दूसरे वाले के रेस्पेक्ट में, इसलिए समीकरण एक में समीकरण दो से भाग करेंगे। समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देने पर, भाग देने पर क्या हो जाएगा, तो du बटा में dx और बटा में dv बटा dx बराबर two sine x cos x बटा में e to the power cos x minus का साइन एक्स, ठीक है। चलिए यहाँ dx dx cut जाएगा, यानी कि यहाँ से du बटा dx, du बटा dv, du बटा dv बराबर प्राप्त हो जाएगा। यहाँ देखो, यहाँ देखो साइन से साइन तो कट जाएगा ना, साइन से साइन कट जाएगा, यानी कि माइनस का टू कॉस एक्स और बटा में e to the power cos x। कितना सिंपल है, समझ गए ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर 14 देखो, ये भी सिंपल है। मान लेते हैं यहाँ u बराबर में tan x, क्योंकि tan x का अवकलन निकालना है cot x के सापेक्ष, तो इसको भी मान लेंगे cot x को, और दोनों को अलग अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रेस्पेक्ट में। यहाँ प्राचल आपका x हो गया अब, तो du बटा dx बराबर में tan का क्या होगा, sec स्क्वायर x, समीकरण एक। अच्छा यहाँ हो जाएगा dv बटा dx माइनस का cosec स्क्वायर x, समीकरण दो।
समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देना, समीकरण एक में समीकरण दो से, बहुत सिंपल है, दो से भाग देने पर, भाग देने पर, चलिए तो du बटा dx बटा में dv बटा dx बराबर सेक स्क्वायर x और बटा में माइनस का कॉसेक स्क्वायर x, यहाँ यह यह कट जाएगा। यहाँ देखो du बटा में dv बराबर, देखो यह ऊपर जाएगा तो साइन, नीचे आएगा यह तो कॉस, तो साइन बटा कॉस टेन माइनस का टेन स्क्वायर एक्स, यहाँ से आंसर हो गया। कितना सिंपल है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं पंद्रह नंबर। यहाँ भी आप उसी तरह का क्वेश्चन है, माना u बराबर में cos x और v बराबर में x क्यूब, दोनों को डिफ्रेंशिएट करते हैं x के रेस्पेक्ट में, differentiating with respect to x, यहाँ हो जाएगा du बटा में dx बराबर माइनस का sin x, समीकरण एक, और यहाँ हो जाएगा dv बटा में dx बराबर थ्री एक्स स्क्वायर, समीकरण दो। समीकरण एक में समीकरण दो से, समीकरण दो से भाग देने पर, भाग देने पर क्या हो जाएगा du बटा में dx बटा में dv बटा में dx बराबर माइनस का साइन एक्स बटा में three x square, d x से dx काट दो, आगे आपका du बटा dv बराबर में माइनस साइन एक्स बटा में थ्री एक्स स्क्वायर, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलते अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सोलह देखो, कह रहा है x बटा साइन एक्स का साइन एक्स के सापेक्ष अवकल गुणांक निकाले। तो देखो क्वेश्चन में थोड़ा घुमा दिया है, अवकल गुणांक का मतलब क्या है, अवकलन निकालने की, अवकल गुणांक निकालने की ही विधि को अवकलज कहते हैं, आपको पता है। तो अवकल गुणांक यानी यहाँ पे differentiation ही करना है। तो माना u बराबर में x बटा में साइन x और v बराबर में साइन x, इसको u बटा v पे और उसको सिंपल है वो तो, चलिए डिफ्रेंशिएट करते हैं with respect to x, du बटा में dx बराबर हो जाएगा, नीचे देखो साइन स्क्वायर, अच्छा x का differentiation वन और साइन x इंटू में रहेगा माइनस x को वैसे रखे साइन का cos x, यानी यहाँ से हमारा du बटा dx बराबर हो जाएगा sine x minus x cos x बटा में sine square x, sine square x, समीकरण एक मानते हैं। अच्छा v बराबर में है आपका साइन x, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर दो with respect to x, dv बटा में dx बराबर साइन का क्या हो जाएगा cos x, समीकरण दो, इसमें भाग कर देते हैं तो समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देने पर, समीकरण दो से भाग देने पर, चलिए भाग देते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा du बटा dx बटा में dv बटा dx बराबर Sine x minus x cos x बटा में साइन स्क्वायर एक्स और इसके बटा में आएगा यह कॉस एक्स। चलिए यहाँ से आप देख लो, यह कट जाएगा डी एक्स डी एक्स, तो डी यू बटा डी भी बराबर में sine x minus x cos x बटा में यह इसे गुना कर जाएगा sine square x cos x. समझ गए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखो, इसको मान लेते हैं यू, यू बराबर में root under sine one plus x square का होल स्क्वायर। अच्छा, और इसको भी मान लेते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर। चलिए लिखते हैं differentiating with respect to x, इसका differentiation तो डी यू बटा डी एक्स बराबर रूट में है तो one by two root under जो है वो तो रहेगा ही, sine one plus x square का स्क्वायर। अच्छा साइन का फिर यहाँ कॉस हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर। अच्छा फिर इसका differentiation करेंगे तो इसका differentiation क्या होगा, पावर नीचे उतरेगा, पावर में से एक घट जाएगा तो पावर में वन तो लिखेंगे नहीं, फिर वन का differentiation जीरो, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा आपका टू एक्स। चलिए एक टू से यहाँ टू को काट दीजिए तो यहाँ से डी यू बटा डी एक्स बराबर क्या आया, तो यहाँ पे देखो क्या आएगा टू एक्स ब्रैकेट के अंदर one plus x square into में cos one plus x square का होल स्क्वायर बटा में root under sine one plus x square का होल स्क्वायर, इस तरह से समीकरण एक। अच्छा और अब भी बराबर, अब भी बराबर क्या है वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो इसको भी डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, differentiating with respect to x क्या हो जाएगा डी भी बटा डी एक्स बराबर में टू एक्स होगा ना सिर्फ, समीकरण दो, समीकरण दो में, समीकरण एक में समीकरण दो से भाग कर देते हैं, समीकरण एक में समीकरण दो से, समीकरण दो से भाग देने पर चलिए क्या हो जाएगा डी यू बटा में डी एक्स बटा में डी भी बटा में डी एक्स बराबर टू एक्स ब्रैकेट में वन प्लस एक्स स्क्वायर, अच्छा cos one plus x square का होल स्क्वायर बटा में root under sine one plus x square का होल स्क्वायर और इसके बटा में है आपका two x, d v by d x का वैल्यू यह यह कट जाएगा। चलिए और यहाँ देखो डी एक्स से डी एक्स कट जाएगा तो यहाँ डी यू बटा डी भी आ गया वन प्लस टी स्क्वायर और फिर इंटू में cos one plus x square का होल स्क्वायर बटा में root under sine one plus x square का होल स्क्वायर, ये आपका आंसर हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अठारह नंबर, इसे मान लेता हूँ, माना u बराबर में आपका दिया है टेन इनवर्स टू एक्स बटा वन माइनस एक्स स्क्वायर, और v बराबर में cos inverse one minus x square बटा में वन प्लस एक्स स्क्वायर, यही ना है आपका। यहाँ दोनों तो फॉर्मूला ही दिख रहा है, आप देखो ना, यह भी टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला है और यह भी आपका टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला है। अब तो सिंपल है यार, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू एक्स में, तो यहाँ से डी यू बटा डी एक्स बराबर आ जाएगा two by one plus x square, और इसको यहाँ पे करेंगे तो डी वी बटा डी एक्स यह भी आ जाएगा two by one plus t square. समीकरण एक में समीकरण दो से भाग कर दो, समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देने पर, भाग देने पर, चलिए भाग देते हैं यहाँ पर, क्या हो जाएगा आपका डी यू बटा डी एक्स बटा में डी वी बटा डी एक्स बराबर में टू बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर और बटा में टू बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये एक्स होना चाहिए था। चलिए ये पूरा कट जाएगा, यहाँ से आपका डी यू बटा में डी भी बराबर वन आ जाएगा। समझ गए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यही काम करते हैं, इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में देख पाएंगे क्योंकि थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट वीडियो में आगे के बचे हुए क्वेश्चन को देखेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। इससे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको पूरे बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, है ना। और कमेंट जरूर किया करो वीडियो पे कि हमारे चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते हैं। Thanks for watching the video.